दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel A to Z banking information पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप सभी लोग पिछले चार महीने से Pm Kisan Yojana की 15वीं installment यानी 15वीं किस्त का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। आज आप सभी का इंतजार समाप्त हो चुका है। अभी अभी प्रधानमंत्री जी ने Pm Kisan Yojana की 15वीं installment को खूंटी झारखंड से जारी कर दिया है, जिसका मूल्य था सोलह हज़ार करोड़ रुपए। जी हाँ दोस्तों, आठ करोड़ किसानों को यह 15वीं किस्त दी गई है। आप सभी के खाते में Pm Kisan Yojana की 15वीं किस्त के पैसे आज शाम तक या फिर कल सुबह तक क्रेडिट हो जाएंगे। काफ़ी लोगों को मैसेज आना शुरू भी हो गया है क्योंकि किस्त जारी
माननीय प्रधानमंत्री महोदय, आप सबकी गरिमामयी उपस्थिति में Pm Kisan सम्मान निधि की 15वीं किश्त जो है वो जारी करेंगे। मैं निवेदन करूंगा माननीय प्रधानमंत्री महोदय से कि वे एक बार पुनः रिमोट का बटन दबाकर Pm Kisan सम्मान निधि की 15वीं किश्त जारी करने की कृपा करें।
हो चुकी है। डीबीटी के माध्यम से पैसा भेजा गया है, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के माध्यम से। बैंकों में आज छुट्टी भी है भैया दूज की, तो इस वजह से बैंकों का सर्वर भी बिजी बिल्कुल भी नहीं है। तो बहुत ही आसानी से पैसे किसानों के खाते में क्रेडिट हो जाएंगे। लोगों को मैसेज आना शुरू हो गए हैं। आप लोग भी चेक कर सकते हैं कि आपका पैसा आपके खाते में आया या नहीं आया। आप कैसे चेक कर सकते हैं, उसके लिए आप अपने बैंक के टोल फ्री नंबर पर, जो बैंक का बैलेंस इंक्वायरी नंबर होता है, उस पर मिस कॉल करके चेक कर सकते हैं। अगर आप मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग का इस्तेमाल करते हैं तो आप अपना स्टेटमेंट चेक कर सकते हैं कि आपको Pm Kisan Yojana के ₹2000 रुपये मिले या नहीं मिले। या फिर अगर आपका मोबाइल नंबर बैंक में रजिस्टर नहीं है तो आप अपने नज़दीकी किसी भी ग्राहक सेवा केंद्र पर जा करके अपना बायोमेट्रिक यानी फिंगर लगा करके भी अपने खाते की बैलेंस की जानकारी कर सकते हैं कि आपके खाते में ₹2000 रुपये क्रेडिट हुए या नहीं हुए। वैसे आज शाम तक लगभग 90% किसानों के खाते में पैसा क्रेडिट हो जाएगा। 8 करोड़ किसानों को यह राशि दी गई है। बाकी अगर आपके आसपास कोई ग्राहक सेवा केंद्र नहीं है तब भी आप परेशान मत हों। उसके लिए मैं आपको बता देता हूं कि आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपको पैसा मिला या फिर नहीं मिला। तो दोस्तों, उसके लिए आपको Pm Kisan का बेनिफिशरी स्टेटस ओपन कर लेना है। जैसे आप स्टेटस ओपन करेंगे, स्टेटस में ही जो installment की डिटेल वाला ऑप्शन होता है लास्ट में, वहाँ पर आपको आना है और आपको 15वीं installment सिलेक्ट करना है, या फिर आपको जो भी installment मिलनी हो लेटेस्ट। कहने का तात्पर्य यह है कि जिन किसानों ने शुरुआत से रजिस्ट्रेशन करा रखा है पहली किस्त से, उनको 15वीं किस्त मिलने वाली है। वहीं जिन किसानों ने लेट से रजिस्ट्रेशन कराया है तो उनकी जो भी किस्त हो, पहली, दूसरी, चौथी, पाँचवीं, आठवीं, जो भी उनकी किस्त हो, वो लोग उस किस्त को सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद वो जब आगे आएंगे, जिसे आप उसे सिलेक्ट करके छोड़ेंगे तो पेज रिफ्रेश होगा। रिफ्रेश होने के बाद जब आप 15वीं किस्त के नीचे देखेंगे तो वहाँ पर एफ टी ओ एस दिखेगा और ग्रीन टिक लगा होगा। अगर एफ टी ओ एस है और ग्रीन टिक लगा है, इसका मतलब यह है कि आपको installment रिलीज कर दी गई है। वही अगर आपका एफ टी ओ नो है और क्रॉस बना हुआ है, ग्रीन टिक नहीं लगा है, तो इसका मतलब यह है कि आपकी किसी कमी के चलते आपको पैसा नहीं दिया गया है। इस तरीके से भी आप Pm Kisan के पोर्टल से ही चेक कर सकते हैं, या फिर दोस्तों आप लोग डीबीटी स्टेटस लिख करके गूगल पर वहाँ पर भी आप जा कर के चेक कर सकते हैं। अगर आप डीबीटी स्टेटस में जाएंगे वहाँ पर आपको रिस्पांस डेट या रिक्वेस्ट डेट ग्यारह नवंबर मिल जाती है। तो इसका मतलब यह है कि आपको पैसा भेज दिया गया। वहाँ पर आपको Pm Kisan सेलेक्ट करना है। आप डीबीटी स्टेटस लिखेंगे, उसके बाद आपके सामने पेज ओपन होगा। सबसे ऊपर वाली साइड पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे आपके सामने न्यू पेज ओपन होगा, वहाँ पर आपको Pm Kisan सेलेक्ट करना है। उसके बाद नीचे वाले में पेमेंट में आपका टिक ऑलरेडी लगा रहेगा। उसके बाद फिर आपको ब्लैंक छोड़ देना है अगला पेज, उसके नीचे आएंगे, वहाँ पर आप अपना Pm Kisan का रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देंगे, कैप्चा कोड डाल करके ओके पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप ओके करेंगे आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा कि आपको कितना पैसा डीबीटी के माध्यम से दिया गया है Pm Kisan के माध्यम से। और उसके बाद जब आप रिक्वेस्ट डेट पर आएंगे तो लास्ट में आपको दिख जाएगा कि 11 नवंबर अभी रिक्वेस्ट डेट रही है। तो अगर आपके भी स्टेटस में 11 नवंबर रिक्वेस्ट डेट दिख रही है 11 नवंबर 2023, तो इसका मतलब ये है कि आपको भी पैसा रिलीज कर दिया गया है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।